उसके लिए कंथों को थोड़ा पीछे की तरफ खीचिए इस पाइन अपने अब सीधी हो जाएगी एकदम रिलाक्स होके बैठिए I hope so, कोई आलती-पलती मार के उपर नहीं बैठा होगा सोफे के सब लोग नीचे जमीन पर पैर रखेंगे, ग्राउंडिंग ज़रूरी है सबसे पहले मैं ओम का चैंटिंग कराऊंगी ओम यूनिवर्सल साउंड है तो इस साउंड को सबसे पहले हम अपने अंदर लेंगे ताकि हम स्पिरिच्वेलिटी से कनेक्ट हो सके, यूनिवर्स से कनेक्ट हो सके लंबी गहरी सासे लेंगे टेक डीप ब्रेट्स सासे हमेशा नावी तक ले कर जाना है रिमेंबर दिस म्यूट कर लीजिए जोती जी लंबी गहरी सासे लेंगे नाख से सास लेना है नाभी पर रोकना है और मुह से बाहर निकलना है लंबी गहरी सासे लेंगे नाख से सास लेना है नाभी पर रोकना है चार काउंट आप शुरुआत में चार काउंट रोक सकते हैं उसके बाद धीरे से आप मुझ से बाहर निकालिए जब आप इनहेल कर रहे हैं तो दिहान दीजिए पॉजिटिविटीज हैं जो ऑक्सिजन है वो आपके लंक्स में आ रही है आपका immune system बढ़ा रही है जब नाभी पे आप रोकते हो सास को तो सारे organs को oxygen मिलती है और जब आप मुझ से बाहर निकाल रहे हो तो intention होगी, imagination होगी कि सारे toxins बाहर निकल रहे हैं सारी negativity बाहर निकल रही है take three times deep breaths अब एक लंब भी गहरी सास पेट में रोकेंगे ओम का उचारण करेंगे तीन पार्ट्स में आ, ओ और म, अ की धनी पेट से निकलेगी ओ की हिर्दे से और म की थ्रोट से स्टार्ट करेंगे आँ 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 करेंगे अम अम और इस वाइब्रेशन को अपनी बॉड़ी में फील कीजिए आपको स्टमक एरिया में वाइब्रेशन हो रही होंगी हाट चक्रा के आसपास फ्रोट में और सिर में उन वाइब्रेशन को महसूस कीजिए रेजूनेट कीजिए अपने आपको इन वाइब्रेशन से आपको Now you are spiritually connected to the universe छत्वारों, भातो वातो मतलों भी बपततौत और वी अपना सारा कॉंसेंट्रेशन अपनी अजना चक्र पर लगाए अपनी सासों कर ध्यान दीजिए वो किस तरह से अजना चक्र पर आ रही है और अंदर की तरफ जा रही है जब आप नोस्टिल से सांस लेते हो अपनी नाक से सांस लेते हो तो वो जाके आपकी अजना पर स्ट्राइक करती है और फिर धीर इसे आपकी बॉड़ी में जैसे इस तरह से कुंडली नहीं चलती है उपर से वो जब लेफ्ट नोस्ट्रिल से जाएगी तो पहले वो अजना पे स्ट्राइक करेगी और फिर राइट मुमेंट लेगी क्योंकि क्रिस क्रॉस चलती है धीरे धीरे अपनी सासों को और अपनी बॉडी में नीचे लेटे जाएए मूला धार से और नीचे फैरों पर महसूस किजिए वाइब्रेशन शुरू हो जाएगी धीरे धीरे जनजन शुरू होगी जमीन का हिसास कीजिए पैरों के तालूओं पर अब जो कॉस्मिक एनरजी आपके क्राउन चक्रा में एंटर हो रही है कंटिनिस फ्लो है जब आप कनेक्ट हो गए हैं उस एनरजी को आप वाइट कलर दे सकते हैं ब्यूटिफुल वाइट स्पार्क्लिंग कलर और इमेजिन कीजिए कि वह आपके क्राउन चक्रा से एंटर हो रही है आपके अजना में आ रही है थ्रोट में जा रहा है थ्रोट चक्रा से होते हुए हो हाट चक्रा में वाइट लाइट और फिर रूट चक्रा, दैट इस मुलाधार, अगें मुलाधार से होती हुई आपके दोनों पैरों के तालवे से और मुलाधार से वो जमीन में जा रही है, आप तीन बीम आफ लाइट मैजिन कर सकते हो, एक रूट चक्रा से निकलती हुई और दो आपके पैरों के तालवे से हैं। इनर्जी है, हर जीव जनतु के पास वो एनर्जी आ रही है। हर तरफ आप उस एनर्जी को फील कर पा रहे हैं, अपने अंदर, अपने बाहर, पुरे वाल्ड में, अपने घर में, घर के लोगों में, बेज और पुल पॉजिठीड, बान शचतान कर पा नुशिस कूछ ले बाइसार्ड, फील बाहरे बात ओटर्वेत् टिरे जनतु आप्वापाश्य। अपने शरीर को महसूस कीजिए हाथों पेरों को महसूस कीजिए जहां पर आप बैठे हैं उस जगे को महसूस कीजिए दी दी बोडी मूमेंट्स लीजिए दोनों हाथों को आपस में रब करेंगे अपने चेहरे पर लगाएंगे और एक प्यारी सी स्माइल के साथ अपनी हतेलियों को देखते हुए आखे को लेंगे रजिस्टर कर रहा हैं अपनी प्रेसेंस अन्म्यूट आप नमस्टे माँ मेधन है आप नमस्टे